उत्तर प्रदेश के हाथरस जिले के सिकंदराराऊ थाना क्षेत्र के गांव फुलरई में Bhole Baba के सत्संग के दौरान मची भगदड़ में बड़ा हादसा हो गया। इस भगदड़ में 122 लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें ज्यादातर महिलाएं और बच्चे शामिल हैं। हादसे में 150 से अधिक श्रद्धालु घायल भी हो गए हैं। घटना की सूचना मिलते ही आला अधिकारी मौके पर पहुंच चुके हैं और स्थिति का जायजा ले रहे हैं। वहीं मुख्यमंत्री yogiadityanath ने घटना पर गहरा दुख जताया है और हादसे की जांच के लिए एक कमेटी का गठन भी कर दिया है। मुख्यमंत्री ने मृतकों के परिजनों को दो-दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए की आर्थिक सहायता देने के निर्देश भी दे दिए हैं। Bhole Baba का सत्संग हाथरस और आसपास के इलाके में काफी समय से आयोजित होता रहा है। पहले पुलिसकर्मी रह चुके Bhole Baba पिछले दस सालों से सत्संग का आयोजन कर रहे हैं। मंगलवार को हाथरस के सिकंदराराऊ के रतिभानपुर में सत्संग हो रहा था। आयोजकों ने सत्संग के लिए अस्सी हजार लोगों की अनुमति मांगी थी। इसी हिसाब से प्रशासन ने व्यवस्था की थी, लेकिन सत्संग में ढाई लाख से अधिक लोग पहुंच गए। रिपोर्ट्स के अनुसार गर्मी ज्यादा होने के कारण भगदड़ मच गई और लोग एक दूसरे के ऊपर भागने लगे, जो जानलेवा साबित हुआ। अभी तक एक सौ बाईस लोगों की मौत खबर सामने आ रही है और करीब डेढ़ सौ लोग घायल हो गए हैं। हादसे के बाद से बाबा अंडरग्राउंड हो गया है। पुलिस रात भर उसकी तलाश में छापेमारी करती रही। पुलिस मैनपुरी में बाबा के आश्रम भी पहुंची, लेकिन वहां भी बाबा नहीं मिला। मैनपुरी में आश्रम के बाहर पुलिस तैनात है। इधर वकील गौरव द्विवेदी ने इलाहाबाद कोर्ट में पीआईएल दायर करके हादसे की सीबीआई जांच की मांग की है। सीएम योगी अधिकारियों से देर रात तक हादसे की रिपोर्ट लेते रहे। आज सुबह ग्यारह बजे हाथरस के जिला अस्पताल पहुंचेंगे। Bhole Baba का असली नाम सूरज पाल है। वह एटा का रहने वाला है। करीब पच्चीस साल से सत्संग कर रहा है। पश्चिम यूपी के अलावा राजस्थान, हरियाणा में भी अनुयायी रहता है बाबा।